नमस्कार अब अब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है नोट बंदी पर बोले नरेंदर मोदी अमीरों की हुई नीद हराम नोट बंदी के अपने फैसले को गरीबों का समर्सक बताते हुए प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने स्वामवार को विपक्ष विशेशकर कावरिस पर निशाना साथते हुए कहा कि भस्तों की रातनों की नींद उड़ गई है और गरीब आदमी चैन की नींद सो रहा है मोदी ने उतर ब्रधेश के गाजीपुर में भाज़का की परिवर्धान यातरा में विपक्ष को कड़ी फटकार लगाते हुए कहा कि विमुद्री करन के बाद राजिटिक पार्टियां परिशान है और हैं नोटों की माला पहनने की आज़त थी अब उनके पास के मरे एक ही विकल बचा है कि पांसो और एकाजार के नोटों को रदी की टोकरी में डाल दे मोदी ने किसी का नाम लिए भी ना कहा कि कुछ लोगों के चेहरे पर मुसकान है यह तक कहते हैं कि मोदी जी आपने एक अच्छा काम किया है लेकिन दूसरी और वही लोग अपनी पार्टी कारे करता हूं को मेरे फैसले का विरूत करने को उकसाते हैं उनका परोक्ष इशारा बस पासबा और आपकी तरफ था जिन्होंने इस कदम की अलुचना की है मोदी ने कहा कि वे गरीबों की खातिर लड़ने के लिए तैयार है मुझे पता है कि मुझे बहुत परिशानियों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि जिन लोगों के पास भारी पैसा है वे बड़े ताकतवर लोग हैं लेकि मैंने यह लड़ाई गरीबों के लिए चेड़ी है मोदी बोले कि इमानदारी के नाम पर देश की जन्ता को गुमरहा करने वाले नेताओं से बैं कहना चाहते हैं कि पांसो और एक जार के नोट यानी काला धन जाना चाहिए और बैमानी जानी चाहिए इसलिए इसे हटाओ उन्होंने कहा कि अब गरीब और अमीर समान हो गए हैं जन्ता को इस फैसले पे जो तकलीफ हो रही है उसकी उन्हें पीड़ा है आपकी तकलीफ कम हो इसके लिए जितना करना पड़े करता रहूँगा मोदी ने पक्षी पार्टी पर कटाक्ष किया कि मैं कांग्रेस से पूछना चाहता हूँ कि जब आपकी सरकार थी तो आपने चवनी बंद कर दी थी तब कौन सा कालून था मुझे बताओ किस से पूछा था आप चवनी से आगे चल नहीं पा रहे आपने अपनी बराबरी का काम किया और हमने अपनी बराबरी का काम किया। इस सब के बीच नोट गंदी के साइड एफेक्ट भी दिखाई दे रहे हैं। पास एटी एम हैं जिन में सब ज़्यादा लगवग पांच हजार स्टेट बंक अफ इंडिया के हैं। राइधानी बोपाल में एटी एम की संख्या लगवग ग्यारा सु है। पान सो से एक हजार रुपए के नोटों पर पर्दी बंदी के बाद अर्थ बेफ़ता में अचानक नकली की कमी पैदा हो जाने के कारण राफ्टी राइधानी दिली में रहडी पटरी वाले दुकानदारों की संख्या घटकर एक चौथाई से भी कम रह गई है। साथी बाजारों में भी काफी कम हो गई है दिली का दिल कहे जाने बाले कनाट प्लेस में रहडी पटरी वाले दुकानदारों की संख्या रविवार को बेहत कम रही। टॉप की अफटाई दुकान लगाने माले रिंकू ने कहा कि सुबह से दो पीस ही बिके हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बे सरकार के स्ट्रसले से नाराज हैं। लिंकू ने कहा कि अभी तात का लिक दिकत है जो बात में ठीक हो जाएगी मोदी जी ने बहुत ही अच्छा काम किया है। उत्तरपदेश में जौनपूर के शाहगंज कोतवाली क्षितर में रही वार को एक वृद्ध रामू मौरिका बैंक से शादी के लिए रुपए ना निकल पाने के कारण दिल का दौरा पढ़ने से दिर रात मृत्य हो गई। रामू शादी में खर्च के लिए बैंक से रुपए निकलने बैंक गया था बैंक से उसे मातर चारहजार रुपए मिले। पूरे रुपए नहीं मिलने के कारण बें सदमे मा आ गया और उसे दिल का दौरा पढ़ गया। उसकी मृत्यू से घर में बज रही शादी की शेहनाई की जगे मासम चा गया। शी जिन पिंग ने कहा अमेरिक तसाथ चीन के बीच सही होगी एक मातर राफ्ता आफ्रेलिया के प्री इसकूलर्स को सिखाई जाने वाली भाषाओं में हिंदी होगी शामिल।